कम आपको केवा ब्रान्ड के पाइल के एर टेबलेट के बारे में रिवियू दूँगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये टेबलेट आपके शरीर को आपकी पाइल की समझे को किस तरीकिए से दूर करती है डेटेल में आज अपने इसका रिवियू करेंगे benefit side effect uses price dozen सब के बारी में तो गई से दिया बावासीर की समस्या से परिशान है या फिर बावासीर के कारण होने वाले दर्द को दूर करना चाहते हैं दर्द से राहत पाना चाहते हैं कब जैसी समस्या से राहत पाना चाहते हैं पेट को हेल्थी और स्वस्त बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और इंपर्टेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को लेखना न भूले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे बेल आइकन पर प्रेस कर दे जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रही तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के उपर बात कर लेती हैं केवा ब्रान के पाइल केर टैबलिट के बारे में इसकी पैकिजिंग के अंदर गई 60 टैबलिट प्रेजेंट हैं जिसका अउपियो आपके पैल스 की समस्या को दूर करने में किया जाता है ये टैबलिट गईज आपके पैल्स की समस्या को पूरी तरीके से दूर कर दी है इंग्रीडेंट के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें कोई भी tribal chemical नहीं है जो आपके सरीर को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान पहुँचाए इसके अंदर ingredient की रूप में कंचनार, कुटर्ज, रीठा, सुराना, नीम, हरद, बहेडा, आवला, राल ये सारे ingredient है जो के आपके पैल्स की समस्या को रिमूव करते हैं डोज की बात करें तो आपको डेली एक टैबलेट लेनी है खाली पेट, कोई confusion ये जाउट है तो एक वार आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लें कि किस तरीके से सेवन करना है किस तरीके से नहीं करना क्योंकि guys हर किसी की body की इस्तिती अलग लग होती है medical इस्तिती अलग लग होती है किसी को फायदा देती है तो किसी को नुक्सान भी कर सकती है इसलिए डोक्टर से concern के विना आप इसके इसके इस्तिमाल बिलकुल भी न करें market से purchase कर सकते है जैसा कि दोस्तों आपको सही लगे आप इसे वहां से खरीश सकते है वो आपकी choice q पर depend करता है मैं तो guys आपको यही suggest करूंगी कि जहां भी आपको सस्ता affordable मिले आप इसे वही से purchase करें वैसे तो guys हमने description box में भी इस product का link mention कर रहा है अगर आप चाहें तो इस link पर click करके भी इस product को खरीश सकते है याद रखें guys कोई भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry data आप ज़रू चेक कर ले कुछ लोग guys expiry date देखें विना ही product को purchase तो कर लेते हैं उसका इस्तिमाल करते हैं तो उने side effect होने लगते हैं इसका main reason यह है कि आपने expiry product का इस्तिमाल किया है तो बेसी बात है उसका side effect तो होना ही होना है तो हमेशा याद रखें कि हाँ जो भी product purchase करें तो सबसे पहले उसकी manufacturing और expiry date तो अपन को चेक करनी ही करनी है बहुत ही अच्छा product है जो कि आपके बावासित की समस्या को दूर करने में मदद करेगा और सरीर को healthy और स्वस्त बनाए रखने का काम करेगा लेकिन यह आप पहले से किसी बीमारी से सफर कर रहे हैं या फिर आप आलस की समस्या को दूर करने के लिए प्रकार की दवा को ले रही है तो गैस इस टैबलिट को लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट आप जरूर करें आज की वीडियो में बस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए फ्रेंड और किसा शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारे नएने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएनी जानकारियां मिलती रहे और गैस बैल आगन पर जरूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो डालते है झाल झाल